विश्व के दो कोलों में धेशड जंग छड़ी हुई है एक तरफ रूस और यूक्रीन में जंग ने भारी तबाई मचाई है तो यहीं दूसरी तरफ इसराइल और फिरिस्थीन के युद्ध में भारी नुपसान हुआ है अब एक और देश जंग की ओर बढ़ता दिखाई दे रहा है जिहां चीन ने ताइवान की चारो दरफ से गेराबंदी कर ली है अश्रंका ये जताई जा रही है कि जून के शुरुआत में चीन ताइवान में घुसपैट कर सकता है चीन के इस मिलिटरी ड्रिल के चलते दाइवान में मौझूद अमेरिकी स्पेशल फोर्सेज हाई अलर्ट पर है इस समय चीन के 42 से ज्यादा मिलिटरी ड्रिल कर दाइवान के आज पास उडान भर रहे है इनमें से करीब 28 ने मीडियन लाइट को पार भी किया है चीन ने ताइवान के चारो तरफ 15 युद्धपोट, 16 कोस्ट गार्ड शिप तैनात किया है चीन के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता वांग विंबीन ने कहा कि ताइवान की इंडिबेंडेंस फोर्सेज के सिर्फ पोर दिये जाएंगे चीन में इसी दाव्यास में J-16 और J-20 फाइटर जेट्स को तैनात किया है इसके अलावा टाइप 052D डेस्ट्रॉयर्स और टाइप 071 लार्ज एम्फीबियस वालफेर शिप तैनात किया है इसके अलावा चीन में DF-15B मिसाइले तैनात किये है यह चोड़ी दूरी की बैलेस्टिक मिसाइले साथी पियेचल-03 मल्टी लाउंच रॉकेट सिस्टम को लगाया है वही ताइवान ने भी बचाओ के लिए तर्टो के पास अपनी सूपर सोनिक एंटी शिप मिसाइल HF-3 तैनात कर दी है यह खास तरह के एर डिफेर्स सिस्टम है जो दुश्मन के जहाजों, मिसाइलों, फाइटर जेट्स, हेलिकॉप्टर को आसमान में ही मार कर गिरा सकते है इस मिसाइल का पुराना वर्जिन भी तैनात किया गया है इन्हें ब्रेव विंड-3 भी बुलाते है यह मीरियम रेंज की सूपर सोनिक मिसाइल है खासतों से जमीन और पानी पर चल रहे टारगेट्स को निशाना बना ले के लिए ताइवान इनका इस्तेमाल करता है ताइवान के पास 2007 से लगातार यह मिसाइल पैनात है अब तक ताइवान ने करीब 2500 से ज़ादा मिसाइले बनाई है इसकी रेंज 400 किलोमेटर है यह अधिकतम 4,322 किलोमेटर प्रति घंटा के स्पीप से दुश्मन की तरफ बढ़ती है इसकी मदद से किसी भी युद्दपोत या जमीनी टागेट को निशाना बनाया जा सकता है यानि चीन को जवाब देने के लिए ताइवान ने कमर कस लिये अगर चीन हमला करता भी है तो बचाओं में ताइवान भी करारा जवाब देगा झाल झाल झाल